बुलंद शहर में एक बार फिर पुलिस और बदमाशों की बीच मुटभेड हुई इस दोरान पुलिस की गोली लगने से 25,000 के इनामी बदमाश गहल हो गया आपको बता दें कि इनामी बदमाश साल 2017 में सिकंदराबाद में हुए चर्चित अमित हत्या कांड का मुख्य आरोपी है और हत्या के बाद से इनामी बदमाश फरार चल रहा है जिसकी पुलिस को सरगर्मी से तलाश थी फिलाहाल पुलिस ने गहल बदमाश को अस्पताल में भरती करा दिया है यहां गहल का इलाज चल रहा है वहीं दूसरी और मेरट में अपराधों पर रोक लगाने के लिए लगातार चल रही धर पकड़ में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है यहां पुलिस ने 1999 से चल रहे कुख्यात इनामी बदमाश सहित अलगलग थानों से साथ अपराधियों को धरदबोचा इसके साथ ही भारी मातरा में कार्टूस और चोरी का लाखों का सामान बरामत किया है आपको बता दें कि पकड़े गए बदमाश लगातार चोरी की कई वारदातों को अंजाम दे चुके हैं और इन पर कई जनपदों में एक दरजन से ज़्यादा मुकदमे दरज हैं ओर चोरी जल भेज दिया है और गैंघ के अनिस अदस्सियों की गरफ्तारी के लिए दविश दि जा रही है पंजाब के सिरी टीवी के लिए बुलंद शहर से इकबाल सैफी और मेरट से आदिल रहिमान की रिपोर्ट